Hello students, आज मैं आपको ताल, त्रिताल की बारे में जानकरी दे रही हूँ ताल, त्रिताल बहुत अधिक प्रयोग में लाई जाती है शास्त्रे संगीत जो स्टूरेंस सीख रहे हैं उन सभी को ये बता होगा जो आरंभिक, जो भी वो राक सीख रहे हैं, जो भी बंदिश सीख रहे हैं उसमें स्टार्टिंग से ही इनको ताल, त्रिताल की जानकरी होना बहुत आफशक होता है और उसी की संधर्व में मैं आज आपको ताल, त्रिताल की जानकरी दे रही हूँ ताल त्रिताल 16 मात्रा की तार होती है बहुत सरन और बहुत जादा प्रयोग में लई जाती है और साथ में 16 मात्रा के साथ इसके 4 हाग होते हैं रतेक भाग में 4-4 मात्रा रखी जाती है जैसे पहले भाग में 1-2-3-4 में 4 मात्रा है दूसरा भाग है उसके अंदर 5,6,7,8 यह मातरा हैं तीसरा जू भाग है उसमें 9,10,11,12 और जो इसका अंतिम भाग है यानि चौधा भाग उसके अंदर 13,14,15,16 इस प्रकार से 16 मातरा की यह ताल है और हम कह सकते हैं यह कि 1,5,13 इन तीन जू मातरा हैं उन पर ताली लगती है और नवी मात्रा जब आती है यानि जो तीसरा भाग है इसका जिसमें मात्राय रखी गई है उसमें नवी मात्रा से तीसरा भाग शुरू होता है उस पर खाली लगती है अब ये एक पांच और तेला पर ताली और नवी मात्रा पर खाली कैसे लगती है ये मैं आपको बताती हूँ, interviewing ताल कृताल की मैं थोड़े से जानकरिया आपको पहले ये देदू कि ताल क्रिताल बहुत ही प्रियोग में लाए जाती है और इसमें सरगम, लक्षन गीत, सुगम संगीत तो बहुत आयत से इसमें प्रियोग किये जाते है लेकिन शास्त्रे संगीत में भी ये बहुतायत से प्रियुक ली जाती है और विभेन लयों में प्रियुक की जाती है जैसे विलम्बित लय, मध्यलय, तुरुत लय बहुत जादा प्रियुक में लाई जाती हैं और साथ में छोटे ख्याल तो अधिकतर आपको ताल तृताल में ही गाने को देखने को मिलते हैं साथ ही हम विलंबित लै में इसका विलंबित ख्याल बड़ा ख्याल भी ताल तृताल में गाते हैं हम तो मैं आपको बताती हूँ ताल, त्रिटाल, सोला मात्रा किस प्रकार से हम लगाते हैं, देखे, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, यार, बार, तेरा, चार, पंद्रह, सोलह, एक, तो यह होगी मात्रा में, अब बोलने किस प्रकार से होगी है, धा, धिन, धिन, धा, धिन, धिन, धा, धिन, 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 त, धिन, धिन, धा, धा, यह ताल तल के बोल हैं, और जो हम इसके किस मात्रा पर खाली और ताली, यह आपको अंदाजा हो गया होगा, पहले मात्रा से हम शुरू कर रहे हैं, तो पहले मात्रा पर ताली होगी और दूसरा भाग हमारा पांची मात्रा पर हम दूसरी बीत लगाते हैं तो पांची मात्रा पर दूसरी ताली होगी और तीसरी भाग में हम नवी मात्रा पर खाली दे रहे हैं यानि नवी मात्रा पर खाली जाएगा और चौथा भाग जो हमारा है तेरी मात्रा से खाली लगेगी, तो इस प्रकार से दिये हुई 16 मात्रा की एक बार दुबारा से इसके बोल देखें, धा, धिन, धिन, धा, तिन, ता, धिन, धिन, धा, धा, तिन, ता, धिन, धिन, धा, था, तो यह ताल-त्रिताल की जानकरी थी, और इसको तबले पर कैसे लगाते हैं, आप जब गाएं, इसका पहले इसको याद करें, और जब आप गाएंगे, तब आपको मैं तबले पर भी इसको कैसे बजाया जाता है, इसको मैं बता रही हूँ, आप ध्यान से देखें, और उसको को पहचान कर उसके अनुरूप ही आप गाने का भी अभ्यास करें ताल त्रिताल सोला मत्रा अब यह आपने देखा ताल त्रिताल तबले पर किस प्रकार से बजाई जाती है आप इसे ध्यान से देखें और उसके अनुरूप ही पहले जोला मत्रा उसके बाद उसे हाथ पर कैसे लगाया जाता है इस ताली का वो अभ्यास करें उसे याद करें मात्राओं को और बोल को य अनुरूप ही अपने गाने को गाना आरंप करें उसका अभ्यास करें थैंक यू